कि सब्सक्राइब कीजिए वीडियो से रहे हैं चैनल को और बेल आइकन को दवाईए लेटेस्ट टिप चिक्स एन ब्लोक्स वीडियो सबसे पहले देखने के लिए पुलों ने सदियों से काम किया है जोडने का कभी संस्क्रती को तो कभी लोगों को कभी संप्रदाय को तो कभी व्यापार को इसलिए विकास के कदम और पुलों का नाता है अटूट भारत का खूबसूरत पूर्वोत पर क्षेत्र वर्तमान सरकार के प्रयासों से प्रगती के पत पर है अग्रसर और अब ये क्षेत्र साक्षी बनने जा रहा है उन्नती के एक और शिखर का असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर डिबरू घड़ से 17 किलोमेटर दूर बना है देश का सब से लंबा रेल से है सडक पुल बोगी बील ये ब्रह्मपुत्र नदी पर सब से उंचाई पर है बना जिसकी कुल लंबाई है 4.94 किलोमेटर और लागत है 5920 करोड रूपए डबल लाइन डॉड गेज के साथ त्री लेन रोड की विशेशता वाले इस पुल के निर्माण में ब्रह्मपुत्र नदी में हर साल आने वाली बाहर का रखा गया है विशेश ध्यान इसलिए दोनों छोर पर 9 किलोमेटर और 7 किलोमेटर बांध को उपर उठाने और मजबूत बनाने पर दिया गया जोर यह होगा भारत का एक मात्र ऐसा पुल जो पूरी तरह से स्टील कॉंक्रीट कॉंपोसिट गर्ड से है बना ततकालीन प्रधानमंत्री स्वर्गिय अतल बिहारी वाजबई ने 22 अपरेल 2002 को की थी इस पुल के कार्य की शुरुआत लेकिन इसके काम में हो रहा था लगातार विलंब 2014 के बाद काम में आई अभूद पूर्वगती जब प्रधानमंत्री नरेंडर मोदी ने इस पर दिया विशेश ध्यान अटल जी के समय तरक्की का बोया गया पुल रुपी बीज आज बना है फालदार पौधा रेल सह सडक पुल होने के कारण ये जोड़ेगा उत्तर और दक्षन छोर के 74 किलोमेटर रेल नाइन को भी साथ ही दक्षन के NH-37 और उत्तर के NH-52 को भी जोड़ेगा पुल द्वारा जोडेंगे असम और अरुनाचल के साथ ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर और दक्षन छो इससे उत्तरी असम और पूर्वी अरुनाचल प्रदेश के सामाजिक आर्थिक विकास को मिलेगा पल। पुर्वोत्तर की बढ़ेगी रेल कनेक्टिविटी डिबरुगड पहुचना होगा आसान जिससे गुआहाटी में कंजेस्चन होगा कम। ये पुल भ्रह्मपुत्र क उत्तरी तट के माध्यम से डिबरुगड के लिए एक छोटा और सुविधा जनक मार्क करेगा प्रदान। पुल रेलवे मार्क द्वारा 705 किलोमेटर और सडक मार्क द्वारा 150 किलोमेटर की दूरी कम करते हुए। डिबरुगड से इटा नगर तक प्रदान करेगा सीधा स डिबरुगड से वाया उत्तर छोर का अंतर वाया रंगिया 170 किलोमेटर होगा कम। साथी डिबरुगड से गुवाहटी वाया मोरन हाठ की दूरी भी होगी 55 किलोमेटर कम। बंध पर रहने वाले लोगों के दोनों छोर पर 16 किलोमेटर का सर्विस रोड बनाएगा याता याद को सरल। पुल देश के पूर्वी कोने तक सेना को और सेना तक सपलाई पहुचाना करेगा साथ। राश्ट्रिय सुरक्षा की दृष्टी से है पुल का विशेश महत्व तब ही तो ये पुल बनेगा पुर्वोत्तर भारत की जीवन रेखा। अब रेलवे, नौर्थीस्ट और विकास है एक दूसरे के परियाए। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी इस पुल को कर रहे हैं राश्ट्र को समर्पित। जय हिन। झाल की बनेगा गास है युछ प्रफ विश्याओ मोधी वारत की जीवन रे एक दूसरे का विशेश के प्रिशतर भारत की जीवन राश्टर रेलवे, प्रुपतल बनेगा विशेश विकास.